हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे क्विक स्टडी चैनल पर, जिसमें हम बात करने वाले हैं Rajasthan Gk और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज के बारे में। स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, ये हमारी top question series topic wise होने वाली है और ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है। साथ ही साथ इस टॉप क्वेश्चन से सॉरी इस टॉप क्वेश्चन सीरीज से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावनाएं ज़्यादा रहने वाली। तो स्टूडेंट, आज हम जनरल सॉरी आज हम जीके का टॉपिक जो चौहान वंश है उसके बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें मैं आपको ये टॉपिक क्वेश्चंस के माध्यम से कंप्लीट करवाऊंगा। साथ ही साथ अगर आपने हमारे क्विक स्टडी चैनल पर पिछले टॉपिक जैसे मारवाड़ रियासत, मेवाड़ रियासत, कछवाहा वंश या कछवाहा रियासत के टॉप क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो वह क्विक स्टडी चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। तो स्टूडेंट, आज का हमारा होने वाला है सॉरी आज का हमारा जो टॉपिक है वह चौहान वंश है, जिसमें हम टॉप क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं टॉप सॉरी साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इस चैनल पर आपको जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज भी देखने को मिलेगी, जिसमें आपको अभी तक इस चैनल पर विटामिन, मानव रोग के टॉपिक के टॉप क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट, शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है चौहान वंश, जिसके क्वेश्चंस। तो आज का हमारा चौहान वंश का फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एक, चौहान वंश के शासक अजय राज ने अपनी कौन सी रानी का नाम सिक्कों पर अंकित करवाया था? तो स्टूडेंट, इसका सही आंसर होने से पहले सॉरी इसका इसके ऑप्शन देखते हैं हम कौन कौन से। ऑप्शन ए है सोमेला, ऑप्शन बी है आत्मप्रभा, ऑप्शन सी है रुद्राणी, ऑप्शन डी है सोम सोमलवती या सोमलेखा। तो स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी सोमलवती या सोमलेखा, जो चौहान वंश के शासक अजय राज की रानी थी, उसका नाम अजय राज ने सिक्कों पर अंकित करवाया था। चलते हैं आज के हमारे दूसरे क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन है, पृथ्वीराज तृतीय ने बंडनायकों का दमन सॉरी यहाँ पर दामन की जगह दमन कर लेना, दमन कब किया था? तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए ग्यारह सौ साठ, ऑप्शन बी ग्यारह सौ बयासी, ऑप्शन सी ग्यारह सौ नब्बे, ऑप्शन डी है ग्यारह सौ पिचासी। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन बी ग्यारह सौ बयासी के अंदर पृथ्वीराज तृतीय ने बंडनायकों का दमन किया था। आज का हमारा थर्ड क्वेश्चन है, चौहान शासक अजयराज ने अपना उत्तराधिकारी किसे बनाया था? जो चौहान शासक अजयराज था उसने अपना उत्तराधिकारी किसे बनाया था? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए वीरराज चतुर्थ, ऑप्शन बी अर्णोराज, ऑप्शन सी है पृथ्वीराज, ऑप्शन डी है पृथ्वीराज प्रथम। तो स्टूडेंट अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। यह हमारे चौहान वंश का फर्स्ट पार्ट है और स्टूडेंट अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप भी कमेंट के माध्यम से आंसर दे सकते हैं और आपने, आप अपनी तैयारी कर सकते हैं और इन क्वेश्चंस के माध्यम से आप अपनी तैयारी का आकलन आसानी से कर पाएंगे। तो स्टूडेंट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में सही आंसर कौन सा होने वाला है। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन बी अर्णोराज को चौहान शासक हरिहरराज ने अपना उत्तराधिकारी के बनाया था। चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, पृथ्वीराज तृतीय का सेनापति कौन था? तो हमारे ऑप्शन है option A Kadamvas, option B Bhuvanmal, option C Shyamvas, option D है भुवनवास। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए कदमवास, जो कि पृथ्वीराज तृतीय का क्या था, सेनापति था। चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number five, question number five है बिसल सागर झील व बिसलपुर नामक ग्राम किसने बसाया था? एक तो बिसल सागर झील के बारे में बताना है और एक बिसलपुर नामक ग्राम के बारे में, इन दोनों को बसाने वाला कौन था? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन बी विग्रहराज चतुर्थ, ऑप्शन सी अर्णोराज, ऑप्शन डी है अजय राज। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन बी विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा बिसल सागर झील व बिसलपुर नामक ग्राम बसाया गया था। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number six. Question number six है पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? हमारे ऑप्शन है option A Janardan, option B Bagishwar, option C Jayanayak, option D है Somal Dev. Question number six का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी जयनायक के द्वारा पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ की रचना की गई थी। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन, राजस्थान की पहली महिला प्रशासिका व संरक्षिका किसे माना जाता है? हमारे ऑप्शन है option A Tara Devi, option B Karmavati, option C Kapuri Devi, option D Kanchan Devi. तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी कपूरी देवी, जिसे राजस्थान की पहली महिला प्रशासकीय प्रशासिका और संरक्षिका माना जाता है। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट, तराइन का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया था? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ग्यारह सौ नब्बे, ऑप्शन बी ग्यारह सौ इक्यानवे, ऑप्शन सी ग्यारह सौ तिरानवे, ऑप्शन डी है ग्यारह सौ बानवे।
तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी ग्यारह सौ बानवे के अंदर तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था। मैं आपको बता दूं ग्यारह सौ इक्यानवे के अंदर तराइन का जो प्रथम युद्ध लड़ा गया था। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, अढ़ाई दिन के झोंपड़े में वर्तमान में किस संत का उर्स लगता है? उर्स का मतलब मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट, मेला होता है। हमारे ऑप्शन है option A Punjab Shah, option B Hussain Shah, option C Jangal Shah, option D है बंगाल शाह। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए पंजाब शाह का उर्स अढ़ाई दिन के झोपड़े के अंदर लगता है। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, ललित विग्रह राज नाटक के रचयिता सोमदेव किस शासक के दरबारी कवि थे? हमारे ऑप्शन है option A Kanhad, option B Arnaraj, option C Hammir, option D है विग्रहराज चतुर्थ। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ के ललित विग्रह राज नाटक के जो रचयिता थे सोमदेव, वह दरबारी कवि थे। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, इतिहास में अपनी वीरता, शौर्य एवं बलिदान के लिए प्रसिद्ध आला व उदल किस शासक के प्रमुख सेना नायक थे? तो स्टूडेंट हमारे ऑप्शन है option A Prithviraj द्वितीय, सॉरी पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन बी है परमादिदेव चंदेल, ऑप्शन सी है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन डी है मोहम्मद गोरी। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर इलेवन में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन बी परमादिदेव चंदेल के प्रमुख सेना नायक कौन कौन से थे? आला व उदल। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पृथ्वीराज तृतीय ने महोबा के शासक परमादिदेव चंदेल को ग्यारह सौ बयासी में किस युद्ध में क्या किया था? पराजित किया था। हमारे ऑप्शन है option A Gurgaon, option B Nadol, option C Tumul, option D है बयाना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी तुमुल के अंदर ग्यारह सौ बयासी में पृथ्वीराज तृतीय ने महोबा के शासक परमादिदेव चंदेल को क्या किया था? पराजित किया था। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किस शासक के शासनकाल में कहाँ आए थे? राजस्थान आए थे। तो हमारे ऑप्शन है option A Someshwar Chauhan, option B Arnaraj, option C है पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन डी है विग्रहराज चतुर्थ। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर थर्टीन में सही ऑप्शन होने वाला है ऑप्शन सी पृथ्वीराज तृतीय के शासनकाल के अंदर सूफी संत ख्वाजा मोइजुद्दीन चिश्ती जो कहाँ आए थे? राजस्थान आए थे। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सोमेश्वर किसका पुत्र था? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अजयपाल का, ऑप्शन बी विग्रहराज चतुर्थ का, ऑप्शन सी पृथ्वीराज द्वितीय का, ऑप्शन डी है अर्णव राज का। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी अर्णव राज का पुत्र कौन था? सोमेश्वर था। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जयनायक भट्ट, विद्यापति गौड़, वागीश्वर जनार्दन, विश्वरूप पृथ्वी भट्ट आदि किसके दरबारी विद्वान थे? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पृथ्वीराज तृतीय, option B Vijayraj, option C Vigraharaj, option D है अर्णवराज। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में सही आंसर है ऑप्शन डी अर्णवराज के जयनायक भट्ट, विद्यापति गौड़, वागीश्वर जनार्दन, विश्वरूप पृथ्वी भट्ट आदि दरबारी कवि थे। चलते हैं स्टूडेंट अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बिजोलिया शिलालेख के अनुसार सांभर का निर्माण किसने करवाया था? तो हमारे ऑप्शन है option A Chandan Raj, option B Vigraharaj, option C Ajayraj, option D है वासुदेव। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी वासुदेव के द्वारा बिजोलिया शिलालेख सॉरी वासुदेव के द्वारा सांभर का निर्माण करवाया गया है। कौन से शिलालेख के अंदर? बिजोलिया शिलालेख के अंदर यह लिखा हुआ है या उसके अनुसार। तो चलते हैं स्टूडेंट आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है सेवनटीन, पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाने वाला शासक कौन सा था? तो हमारे ऑप्शन है option A Hammir, option B है पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन सी है अर्णवराज, ऑप्शन डी है विग्रहराज चतुर्थ। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी अर्णवराज के द्वारा पुष्कर के अंदर वराह मंदिर का निर्माण करवाया गया था। तो स्टूडेंट अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको Rajasthan Gk और जनरल साइंस की topic wise top question series देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं। स्टूडेंट ये टॉपिक वाइज सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है, साथ ही साथ इन क्वेश्चन से आपके एग्जाम में आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में सही आंसर मैं आपको बता चुका, सी अर्णवराज के द्वारा पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया गया था। चलते हैं स्टूडेंट आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, किस चौहान शासक को कवि बांधव या कट्टी बंधु कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन बी विग्रहराज चतुर्थ, ऑप्शन सी विग्रहराज द्वितीय, ऑप्शन डी है अर्णवराज। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर एटीन का सही आंसर है ऑप्शन बी विग्रहराज चतुर्थ को कवि बांधव या कटिबंधु कहा जाता है। और ये कौन है? ये चौहान शासक है। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, अजमेर में संस्कृत कंठाभरण नामक संस्कृत पाठशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए विग्रहराज चतुर्थ, ऑप्शन बी सोमेश्वर, ऑप्शन सी है पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन डी है मूलराज। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में सही आंसर है ऑप्शन ए विग्रहराज चतुर्थ ने संस्कृत कंठाभरण नामक संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया था। चलते हैं स्टूडेंट आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस शासक का शासनकाल चौहानों का स्वर्ण युग कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Arnaraj, option B Ajayraj, option C है पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन डी है विग्रहराज चतुर्थ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सही आंसर है ऑप्शन डी विग्रहराज चतुर्थ के काल को चौहानों का स्वर्ण युग काल कहा जाता है, यानी कि चौहानों का स्वर्ण युग कहा जाता है। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से किस स्रोत से चौहान वंश की जानकारी प्राप्त नहीं होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए हरिकेली नाटक, ऑप्शन बी बिजोलिया शिलालेख, ऑप्शन सी हर्ष शिलालेख, ऑप्शन डी है गठियाला शिलालेख। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सही आंसर है ऑप्शन डी गठियाला शिलालेख से चौहानों के वंश की जानकारी प्राप्त नहीं होती है। उसी के साथ साथ हर्ष, बिजोलिया और हरिकेली तीनों शिलालेखों से इनकी जानकारी क्या होती है, प्राप्त होती है। लेकिन हमारा ऑप्शन सही रहने वाला है ऑप्शन डी गठियाला शिलालेख। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, हठ किस चौहान शासक का मंत्री था जिसने सीकर में स्थित जीर्ण माता मंदिर का निर्माण करवाया था? तो हमारे ऑप्शन है option A Bisaldev, option B Arnaraj, option C Prithviraj प्रथम, ऑप्शन डी है विग्रहराज द्वितीय। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी पृथ्वीराज प्रथम। चौहान यानी कि पृथ्वीराज का मंत्री था जिस कौन? हट हटड, जिसने सीकर के अंदर जीर्ण माता मंदिर का निर्माण करवाया था। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चौहानों के इष्ट देव हर्षनाथ मंदिर का निर्माण किस शासक के काल में हुआ था? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गुहक प्रथम, ऑप्शन बी पृथ्वीराज प्रथम, ऑप्शन सी अर्णोराज, ऑप्शन डी है वासुदेव चौहान। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए गुहक प्रथम के शासनकाल में चौहानों के इष्ट देवता हर्षनाथ के मंदिर का निर्माण हुआ था। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, चौहान वंश की रानी जो पुष्कर में प्रतिदिन अपने इष्ट देव महादेव के सामने एक हजार दीपक प्रज्वलित करती थी। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए Kapuri Devi, option B Ichhani, option C Somlekha, option D है रुद्राणी या आत्म प्रभाव। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी रुद्राणी और आत्म प्रभाव, जो चौहान वंश की रानी थी। पुष्कर में प्रतिदिन इष्ट देव अपने इष्ट देव महादेव के सामने 1000 दीपक प्रज्वलित करती थी। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है 25, किस चौहान शासक की हर्षनाथ शिलालेख से महाराज की उपाधि मिलती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गुहक प्रथम, ऑप्शन बी चंदन राज, ऑप्शन सी है वागपतिराज प्रथम, ऑप्शन डी है दुर्बल राज। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर है ऑप्शन सी वागपतिराज प्रथम के अंदर हर्षनाथ शिलालेख से महाराज की उपाधि मिलती है। यानी कि जो वागपतिराज प्रथम चौहान शासक है कि हर्षला हर्षनाथ शिलालेख से महाराज की उपाधि मिलती है। स्टूडेंट ये थे आज के हमारे चौहान वंश के टॉप क्वेश्चंस। तो स्टूडेंट अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आप चैनल पर नहीं हैं तो फटाफट से क्योंकि स्टडी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए और आप अपनी तैयारी का आकलन क्योंकि स्टडी चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इस पर आपको जनरल साइंस और जीके की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी। तो स्टूडेंट वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ में। तब तक के लिए आप अपनी तैयारी करते रहिए और क्योंकि स्टडी चैनल के माध्यम से उसका आकलन करते रहिए।